Hello everyone, welcome back to the channel. तो शाम का समय हो रहा है और मैं अभी बस नहा वहा कर आई हूँ। आज काफ़ी गर्मी थी तो मैंने शाम को फिर से नहाया धोया, घर में साफ़ सफाई भी की। तो बस ये बेडशीट मुझे चेंज करनी थी, पहले सोचा नहीं करती हूँ, फिर मैंने सोचा चलो चेंज कर देते हैं और इसको धुलने में भी लगा देती हूँ, क्योंकि अभी मुझे कपड़े भी लगाने थे मशीन में, तो सोचा अभी शाम को ही लगा दूँगी, रात में सूख जाएंगे तो इससे काफ़ी आसानी रहती है, क्योंकि दिन में जो है काफ़ी तेज़ धूप होती है तो छाया में कपड़े सुखा लो तो काफ़ी अच्छा रहता है। तो यहाँ पे मैंने दूसरी बेडशीट भी बिछा दी है, वो वाली बेडशीट मैं धुलने में लगा दूँगी मशीन में, ताकि वो वाली साफ़ हो जाएगी धुल कर। और एक एक करके ही मैं धुलती हूँ ताकि मशीन में इकट्ठे सारे कपड़े ना हो जाएं, क्योंकि एक बेडशीट के साथ में थोड़े बहुत कपड़े ही धुल पाते हैं। तो बस इस तरह से मैंने बेड को अच्छे से बिछा दिया है। और अभी शाम में मैंने नहाया है क्योंकि मुझे कुछ और भी एक काम करना है, जिसकी वजह से मैंने सोचा चलो शाम को एक बार फिर से नहा लेती हूँ। तो मुझे अपने मंदिर की साफ़ सफाई करनी थी, तो इसीलिए फिर अभी थोड़ा सा टाइम मतलब यही कुछ साढ़े पाँच हुआ है, तो मैंने सोचा पहले इधर बेडशीट बदल लेती हूँ और कपड़े वगैरह फ़ोल्ड कर लेती हूँ, फिर दिया बाती का टाइम भी हो जाएगा, तो शाम को पूजा भी कर लूँगी लगे हाथ और मंदिर भी क्लीन कर दूँगी। तो बस यहाँ पे मैंने सभी कपड़े अच्छे से फ़ोल्ड कर लिए हैं और अब इनको ले जाकर मैं अलमीरा में रख दूँगी। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ मंदिर क्लीन करने के लिए। तो अभी कुछ टाइम हो रहा है, छः सवा छः सवा छः बज रहे हैं, तो पंद्रह बीस मिनट तो साफ़ मंदिर साफ़ करने में लग ही जाएंगे। तो पहले मैंने सोचा ऐसे ही डस्टिंग कर लेती हूँ, फिर डीप क्लीन कर रही हूँ अभी मैं यहाँ पे इसको। तो मंदिर की सभी मूर्तियों को, सभी भगवान जी को मैंने हटा लिया है और एक साफ़ कपड़ा ले लिया है और इससे मैं ऊपर से नीचे अच्छे से इसकी डस्टिंग कर रही हूँ। और आजकल फर्नीचर हो कहीं पे भी इतनी जल्दी डस्ट हो जाती है। और मंदिर वगैरह हम डेली क्लीन नहीं करते हैं क्योंकि इसमें क्या होता है कि आप नहाने के बाद ही अच्छे से क्लीन कर सकते हो। तो वैसे तो मैं डेली वाइप कर देती हूँ, पर सभी मूर्तियों को हटाकर रोज़ रोज़ क्लीन करना नहीं हो पाता है। तो कई दिनों से मैं सोच रही थी कि आ, मंदिर को अच्छे से क्लीन कर देते हैं, क्योंकि पंद्रह से बीस दिन जैसे ही हो जाते हैं ना, तो मंदिर ऐसे थोड़ा बहुत वो गंदा हो जाता है, चीज़ें वहाँ पे बिखर जाती हैं, जैसे कुछ कभी प्रसाद चढ़ा दिया और चावल वगैरह छिड़क दिया, तो वो सारी चीज़ें क्लीन करनी होती है। तो यहाँ पे मैंने मंदिर को अच्छे से क्लीन कर लिया है और अभी मेरा मंदिर बहुत सुंदर लग रहा है। तो यहाँ पे मैंने लाइट भी ऑन कर दी है और ये वाली लाइटें मैंने नहीं ऑन की है, सिर्फ एक लाइट ऑन करी है। और अब मैं यहाँ पे मैंने दीपक में तेल भर दिया है और अब इसमें लगा देती हूँ बाती।
मैं यहाँ पे जो गोल वाली बनी बनाई बाती आती हैं वो यूज़ करती हूँ दीपक के लिए, वो बहुत अच्छी होती है। लेकिन जब भी उनको यूज़ करें तो नीचे से हल्का सा खोल दें, जो राउंड राउंड मतलब जो गोल होता है, नीचे से हल्का सा रुई को फैला दो तो फिर बहुत अच्छी बाती जलती है। तो मैं इसी तरह से अपना दीपक जो है मंदिर का वो जलाती हूँ।
तो ये रहे मेरे प्यारे भगवान जी, आप सभी भी हाथ जोड़ लीजिए, जय माता दी। तो बस शाम की दिया बाती मैंने कर दी है। और अभी जस्ट मैं नहा वहा कर आई हूँ तो मैंने सोचा चलो आज शाम को ही सही मंदिर साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि सुबह में इतने काम होते हैं कि मंदिर की साफ़ सफाई करना भी ज़रूरी होता है समय समय पे। वहाँ पे काफ़ी चीज़ें बिखर जाती है, जैसे हम चावल वगैरह जो भी पूजा में जो सामान यूज करते हैं तो वो सब साफ़ करना ज़रूरी होता है। तो बस आज मंदिर बिल्कुल क्लीन है तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो अभी जा रही हूँ किचन में कुछ शाम का कुछ बनाने के लिए, मतलब जैसे चाय के साथ में शाम के समय। तो आज मैं बर्गर बनाने वाली हूँ, तो रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए फिर चलती हूँ किचन में। तो अभी मैंने यहाँ पे फ्रिज से निकाली है लीची, तो पहले खाते हैं लीची। अभी लीची का सीज़न चल रहा है और खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है ना, किसी किसी को पसंद होती, किसी किसी को नहीं।
तो जब हम काम कर रहे होते हैं तो कुछ ना कुछ खाते पीते रहना चाहिए। स्पेशली मुझे बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन हो जाती है, तो इसलिए मैं ख़ास ध्यान रखती हूँ कि कंटिन्यू काम करते समय बीच में कुछ ऐसी चीज़ें खा ली जाएँ, जैसे कुछ फ्रूट्स वगैरह या फिर पानी पीते रहना। तो
तो अभी मैंने सारे बर्तन वर्तन धुल के रख दिए थे और गैस भी साफ़ की मैंने, बिल्कुल अच्छे से क्लीन की है, चमक रही है। और इसके बर्तन भी मैं धुले हैं, सब कुछ बिल्कुल क्लीन है। यहाँ पे एक नारियल रखा हुआ है, बस ये पानी का बॉटल भर के लगा देती हूँ।
तो जब भी मुझे बॉटल खाली दिखती है तो मैं ज़रूर कोशिश करती हूँ कि उसको मैं तुरंत भर के लगा दूँ, क्योंकि आजकल ठंडे पानी की बहुत ज़रूरत होती है। और यहाँ पे डायरेक्ट मैंने जब मैं बर्गर बना रही थी तब मैंने व्लॉग स्टार्ट किया, तो बीच में मैंने कुछ रिकॉर्ड नहीं किया है। रीज़न मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई थी, तो मैंने उसको चार्जिंग में लगा कर बर्गर बनाने की तैयारी करने लगी। जैसे मैंने आलू उबाला है और सिंपल उसमें बस नमक और लाल मिर्च और कटे हुए मिर्च और धनिया पत्ती और थोड़ी सी पीसी खटाई, बस इतनी चीज़ें ऐड करी हैं। और यहाँ पे मैंने बर्गर को जो बंद होता है ना उसको बीच से कट कर लिया है और दोनों साइड उसमें मैंने सॉस लगा दिया है और ये यहाँ पे मैंने चिली सॉस का यूज़ किया है। उसके ऊपर मैंने खीरा और प्याज की सैलेड रख दी है और अब यहाँ पे मैं टमाटो केचप डाल रही हूँ क्योंकि मीठा वाला सॉस जो है वो मेरे पास है नहीं, तो इसलिए मैं यहाँ पे केचप का यूज करी हूँ। ये भी मीठा ही होता है तो इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। खट्टा और मीठा दोनों सॉस अगर यूज करो तो बड़ा अच्छा स्वाद आता है। यहाँ पे मेरे पास एक ऑर्गेनो का पैकेट पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा चलो फ्लेवर के लिए हल्का हल्का सा इसको भी मैं डाल देती हूँ। और बस यहाँ पे मैंने बर्गर को बंद कर दिया है। तो इस तरह से मैंने बहुत सारा सैलेड लगाकर बर्गर को बनाया है, बहुत सारी फिलिंग की है अंदर, तो ये बिल्कुल बड़ा सा बर्गर बनकर तैयार हुआ है। और मैंने तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है और उस पर मैंने हल्का सा सरसों का तेल लगा दिया है ताकि ये नीचे से चिपके नहीं। और इसको हल्का हल्का घुमाते रहना है, घुमा घुमा कर पकाने से ये नीचे से चिपकेगा नहीं और जलेगा भी नहीं। तो एक साइड से ये सेक चुका है और अब मैं इसको दूसरे साइड से सेकूँगी। तो इस तरह से बिल्कुल करारे से बर्गर बनकर तैयार होते हैं। आ, बस फ्लेम को बिल्कुल लो टू मीडियम रखना होता है, हाई फ्लेम पे ये जल जाएंगे और करारे भी नहीं होंगे। तो यहाँ पे एक बर्गर मैंने बना लिया है, अब यहाँ पे मैं दूसरा बना रही हूँ। तो आप चाहें तो इसी तरह से पनीर वाले भी बना सकते हैं। आ, हम लोग को पनीर वाले थोड़ा सा कम ही पसंद आते हैं। और ये वाले जो बिल्कुल सिंपल से बर्गर होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे मैं हम दोनों के लिए मैंने एक एक बर्गर बनाया है और ये इतना हैवी होता है कि बस एक बर्गर से ही पेट बिल्कुल भर जाता है। तो यहाँ पे मैंने बना रही हूँ मैं इधर चाय और इधर बर्गर बनकर रेडी है। तो उनको मैंने तवे पर ही छोड़ रखा है ताकि ये ठंडे ना हो। तो मेरी चाय जो है वो उबल चुकी है, यानी कि पक रही है। तो बस अभी यहाँ पे मैं चाय को छान लूँगी। और यहाँ पे चाय को मैंने ग्लास में छाना हुआ है। पहले मैं बर्गर इन लोग को दे आती हूँ, यहाँ पे रख देती हूँ। और अब मैं चाय निकालने के लिए जाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो ग्लास निकाले हुए हैं स्टील के। और जो स्टील के ग्लास होते हैं इनमें चाय पीने से चाय जल्दी ठंडी नहीं होती है, कप में चाय जल्दी ठंडी हो जाती है। तो इसी वजह से मैंने ग्लास का यूज़ किया है, क्योंकि बर्गर वगैरह जो भी सैंडविच वगैरह हम बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है खाने में, तो थोड़ा देर तक चाय गर्म रहनी चाहिए। तो चलिए फ़िलहाल इस व्लॉग को अब यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं आप सभी से अगले व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care.